अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ICOM के ऊपर कि ICOM किसे कहा जाता है, ICOM के अंदर कौन कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ पढ़े जाते हैं या किन का इंतखाब कर सकते हो, या फिर आगे चल के वीडियो में बात करेंगे ICOM के बाद बीएस कौन कौन से प्रोग्राम आप कर सकते हो या फिर बीएस नहीं करना चाहते और कौन सी डिग्रीज़ या प्रोग्राम्स में जा सकते हो। और वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे कुछ क्वेश्चन आंसर्स जो ICOM के हवाले से होंगे और आप लोगों के माइंड में आ सकते हैं, ठीक है। तो बात शुरू से शुरू करें अगर, तो सबसे पहला सवाल यही पैदा होता है कि सर ICOM जो है इसका मतलब क्या होता है। तो ICOM जो है शॉर्ट फॉर्म है किस चीज़ की, Intermediate इन कॉमर्स, ठीक है। ICOM का मतलब क्या होता है, Intermediate इन कॉमर्स, ठीक है। Intermediate जैसे नाइन टेंथ को मैट्रिक कहा जाता है, इसी तरह इलेवन ट्वेल्थ क्लास को Intermediate कहा जाता है। बाकी इधर खास बात यह भी है कि ICOM एक ऐसा प्रोग्राम है जिसको उर्दू मीडियम में भी किया जा सकता है और इंग्लिश मीडियम में भी किया जा सकता है। ऐसे बच्चे जो कि वीक होते हैं, जिनको इंग्लिश थोड़ा सा मुश्किल लगता है, तो वो उर्दू मीडियम में ICOM कर सकते हैं, ठीक है। और आगे अगर चलें तो अब सब्जेक्ट्स की बात आ जाएगी। दो किस्म के सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे कि पिछली वीडियोस में हम आपने एफएससी में देखा था, एफए में देखा था, आईसीएस में देखा था, ठीक इसी तरह ICOM में भी कंपलसरी सब्जेक्ट्स होते हैं और इलेक्टिव सब्जेक्ट्स होते हैं। कंपलसरी सब्जेक्ट्स मतलब आ, ऐसे सब्जेक्ट्स जो कि आपको ज़रूर पढ़ने पड़ते हैं। इसमें यानी कि इंग्लिश, उर्दू, इस्लामियात होते हैं फर्स्ट ईयर में, और सेकेंड ईयर में इंग्लिश, उर्दू, पाक स्टडी होता है, इस्लामियात की जगह पाक स्टडी हो जाता है। बाकी इलेक्टिव का मतलब ये होता है कि आपको कुछ मुंतखब कर सकते हो, तो इधर इंतखाब का ऑप्शन क्या है हमारे पास, यहाँ पे एक ऑप्शन है बस, इसके अलावा पेयरिंग यही रहती है, ठीक है। आ, तो फर्स्ट ईयर में आप लोगों को पढ़ना पड़ता है principle of accounting, principle of economics और प्रिंसिपल ऑफ कॉमर्स और बिजनेस मैथमेटिक्स। तो ये फर्स्ट ईयर के अंदर चार सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ते हैं और सेकेंड ईयर के अंदर, सॉरी सेकेंड ईयर के अंदर भी चार सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ते हैं, जैसे प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग, लेकिन आ, जैसे फर्स्ट ईयर में आप लोगों ने पढ़ा था प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स, ठीक है, लेकिन सेकंड ईयर के अंदर आप लोग पढ़ेंगे कमर्शियल जियोग्राफी, ठीक है, ये थोड़ा सा फ़र्क आ जाएगा सेकंड ईयर के अंदर। इसके अलावा फर्स्ट ईयर में आप लोगों ने प्रिंसिपल ऑफ कॉमर्स का सब्जेक्ट पढ़ा था, लेकिन सेकंड ईयर में आप लोगों के पास ऑप्शन होगा, चाहे तो आप प्रिंसिपल ऑफ बैंकिंग पढ़िए या फिर कंप्यूटर स्टडीज़ पढ़िए, ये चीज़ हो सकती है। लेकिन यहाँ पर जो बच्चे कंप्यूटर स्टडीज़ रखेंगे प्रिंसिपल ऑफ बैंकिंग की जगह, उन लोगों के लिए लाजिम है कि वो किसी कॉलेज के अंदर एडमिशन लेंगे, क्योंकि आगे चल के सवाल आएगा कि क्या ये प्राइवेट किया जा सकता है ICOM, तो ICOM प्राइवेट किया जा सकता है अगर आप कंप्यूटर ना रखो, इसकी जगह प्रिंसिपल ऑफ बैंकिंग रखो, क्योंकि ऐसा सब्जेक्ट जिसके लिए प्रैक्टिकल यानी एक ऐसा सब्जेक्ट जैसे साइंस के होते हैं जिनके लिए प्रैक्टिकल का यानी प्रैक्टिकल भी होता है जिनका, उनको आप प्राइवेट नहीं कर सकते, पढ़ने वाले घर बैठ के या प्राइवेटली आप एग्ज़ाम दे सकते हो। तो ये बात ध्यान में रखिएगा, कंप्यूटर पढ़ेंगे तो आपको कहीं ना कहीं किसी कॉलेज में एडमिशन लेना पड़ेगा। बाकी अगर इसके जगह principle of banking principle of banking रखते हो तो आप प्राइवेट कर सकते हो। बाकी स्टैटिस्टिक का सब्जेक्ट है जो कि सेकेंड ईयर में पढ़ोगे, फर्स्ट ईयर में बिजनेस मैथमेटिक्स। तो ये कुछ सब्जेक्ट्स के ऊपर बातचीत कर ली हमने। आ, इससे आगे चलते हैं, इससे आगे चलें तो फील्ड्स की बात आ जाती है। तो आ, जैसे Intermediate के बाद आगे बैचलर होता है तो जिसे बी एस प्रोग्राम कहा जाता है, तो बी एस प्रोग्राम चार साल का होता है और इसमें आ, कौन कौन सा बी एस किया जा सकता है, बी एस इकोनॉमिक्स किया जा सकता है, बी एस पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन किया जा सकता है, बी एस इस्लामिक बैंकिंग किया जा सकता है, बी एस सेल्स एंड मार्केटिंग किया जा सकता है, बी एस अकाउंटिंग किया जा सकता है। तो आपको ये वर्ड से ही पता चल रहा होगा आ, कि किस किस्म का ICOM डिग्री है और आगे जाके आपको किस किस आ, क्योंकि सब्जेक्ट के नाम से ही हमें पता चल जाता है कि इसके अंदर आ, किस किस्म का है। अगर आप ध्यान दे रहे होंगे मेरी सारी यानी कि सब्जेक्ट्स के ऊपर तो आपको पता चल रहा होगा हिसाब किताब की बात है और बिजनेस कारोबार की बात है। आ, तो मेन तो कोर यही समझ में आ रहा है मुझे भी और आप लोगों को भी आ रहा होगा। तो बहरहाल बी एस इंटरनेशनल रिलेशन जिसे I R कहा जाता है वो भी कर सकते हो, B S leadership and management ये भी कर सकते हो, B S Islamic business and economics ये भी कर सकते हो और आ, इसके अलावा बी एस मैस कम्युनिकेशन ये भी कर सकते हो, B S tourism management, B S applied accounting, B S accounting and finance, B S economics and और मैनेजमेंट, ठीक है, B S finance and investment, B S fashion designing, B S journalism, ये तो हो गए सारे बी एस प्रोग्राम। इसके अलावा आप बी एस इनमें भी कर सकते हो क्योंकि आपने आ, जैसे इंग्लिश, उर्दू, इस्लामियत, तो अगर आपको पता चला हिसाब किताब में मुझे नहीं पढ़ना, ये बहुत अजीब सी चीज़ होती है, तो आप फिर बी एस इन सब्जेक्ट्स के अंदर भी कर सकते हो, इंग्लिश के अंदर बी एस कर सकते हो, उर्दू के अंदर, इस्लामियत के अंदर, पाक स्टडी के अंदर वगैरह वगैरह, ठीक है। तो इनमें भी कर सकते हो आप लोग। एक चीज़ ये हो गई। तो बी एस प्रोग्राम के अलावा अगर बात करें तो आ, अदर प्रोग्राम में आ जाएगा सी ए, जो कि एक मशहूर यानी कि नाम है, डिग्री है जिसको ज़्यादातर बच्चे प्रेफर करते हैं, तो सी ए आप कर सकते हो। और इसके अलावा जिसे चार्टर्ड अकाउंटेंसी कहा जाता है, इसके अलावा बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन जिसे बी बी ए कहा जाता है वो कर सकते हो, बैचलर ऑफ कॉमर्स जिसे बी कॉम जो सबसे ज़्यादा यही किया जाता है जहाँ तक ऐसा मुझे लगता है, तो बी कॉम कर सकते हो। इसके अलावा सी एम ए कर सकते हो, ए सी सी ए कर सकते हो और एल एल बी की डिग्री भी या इस प्रोग्राम के अंदर भी आप जा सकते हो। तो ये सारे प्रोग्राम्स हो गए और I hope कि इसके अंदर सब कुछ समझ में आ गया होगा। कुछ लफ्ज़ गलत बोला हो या कुछ आ, समझ में नहीं आया हो तो उसके लिए माफ़ करिएगा। बहरहाल आगे चलते हैं। मैं वीडियो वीडियो बनाने का मेन मकसद आसानी पैदा करना है आप लोगों के लिए। और क्या क्वेश्चन आंसर्स की बात करते हैं। क्वेश्चन आंसर्स की बात करूं तो सबसे पहला सवाल ये है कि can we do ICOM private, जो कि हर प्रोग्राम के अंदर ही ये सवाल होता है कि क्या इसे प्राइवेट किया जा सकता है। तो यस, ICOM को आप प्राइवेट कर सकते हो, लेकिन वही बात जो पीछे की थी, अगर कंप्यूटर साइंस का सब्जेक्ट सेकेंड ईयर में रखोगे तो आपको कॉलेज ज्वाइन करना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा is it possible to study program that don't focus on business and commerce, ठीक है। आ, क्या यानी कि जैसे दो साल में पढ़ने के बाद आपको आ, ये फील हो रहा है कि आ, मुझको कॉमर्स या हिसाब किताब वाले यानी मैथमेटिक्स टाइप चीज़ें नहीं पढ़नी, मुझे इससे अलग कुछ जाना है, तो उस सिनेरियो में आ, सवाल ये बनता है कि कॉमर्स और बिज़नेस के अलावा भी हम आ, किसी और डिग्री में जा सकते हैं ICOM करने के बाद। तो यस, बिल्कुल जा सकते हो, जैसे एलएलबी हो गया, बी एस ज्योग्राफी हो गया, बी एस इंटरनेशनल रिलेशंस, ये तो इसी तरह और भी कुछ होंगे, लेकिन मिसाल के तौर पे हमने ये तीन लिख दिए, तो आ, बाकी अदर ऑप्शंस भी आप लोगों के लिए होती है, ठीक है। आगे अगर चलें तो who should go for ICOM, ICOM में किसको जाना चाहिए। तो इस यहाँ तक वीडियो अगर आपने सुनी है तो वहाँ से ही पता चल गया होगा, सारी हिसाब किताब की बात है, सारी मैनेजमेंट की बात है, बैंकिंग चीज़ें, अकाउंट वगैरह, तो इस तरह की चीज़ों के जो वर्ड्स से जो मीनिंग आपके माइंड में आ रहे हैं, तो अगर ये वर्ड्स अच्छे लग रहे हैं या इनसे रिलेटेड मीनिंग आपको अच्छा लगता है, आप बैठ के हिसाब किताब ऑफिस वर्क अच्छा लगता है, तो ऐसे बंदों को ज़रूर इसमें जाना चाहिए। इसमें क्या लिखा है, जॉब में student having interest in banking field, accountancy, marketing management and having business mind approach, यानी जिस इंसान की बिजनेस माइंड अप्रोच हो तो उसको भी फेवर मिलती है ICOM से, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हिसाब किताब तो आता ही है। उसके बाद आगे अगर चलें तो what is the duration of ICOM, बाकी प्रोग्राम्स की तरह इधर भी दो साल ही होते हैं। आगे अगर चलें तो what is scope of ICOM is in Pakistan, Pakistan के अंदर ICOM का स्कोप क्या है। तो आ, स्कोप हर प्रोग्राम का ही होता है, जितनी अभी तक प्रोग्राम्स की मैंने देखा है, इससे पहले एफए की बनाई थी, एफएससी की बनाई थी, आईसीएस की बनाई थी, तो ICOM के बाद भी यानी हर प्रोग्राम, जैसे हमने आईसीएस की बनाई थी तो उसमें कंप्यूटर की एक्सपर्टी आती है, इधर आप ICOM कर रहे हो तो इधर यानी कि बिजनेस माइंडसेट बनता है आपका, हिसाब किताब चीज़ें, मैनेजमेंट, ये चीज़ें सीखते हो। तो यानी कि अभी तक मैं ये बोलना चाहता हूँ कि बाकियों की तरह ICOM की भी आ, बिल्कुल अपॉर्चुनिटी होती है। इसके बाद आप स्टेनोग्राफर, असिस्टेंट, पर्सनल सेक्रेटरी और मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन में जैसे किस तरह की जॉब्स कर सकते हो या कुछ कोर्सेज कर सकते हो। तो, तो जैसे सवाल के जवाब में भी लिखा हुआ है कि after ICOM you can get a junior level job but if you learn typing और शॉर्ट हैंड कोर्सेज, यानी कि कुछ कोर्सेज होने चाहिए आपके पास और बिज़नेस और मैनेजमेंट डिपार्टमेंट्स के अंदर आपको आ, कोई ना कोई जॉब तो मिल ही सकती है अगर आपके अंदर थोड़ी सी काबिलियत भी है साथ में। उसके बाद आगे अगर चलें तो which type of study in ICom, ICom के अंदर किस किस्म की स्टडी की जाती है, तो ICOM के अंदर जो है वो आ, आप लोग पढ़ते हो या फाउंडेशन बनाते हो अपने माइंड के अंदर बिजनेस के हिसाब से आप अंडरस्टैंड करते हो, कॉन्सेप्ट्स अंडरस्टैंड करते हो। जैसे बैंक के अंदर जाएं तो वहाँ पे हिसाब किताब नज़र आते हैं अजीब से, क्रेडिट डेबिट और यानी कि कुछ टेक्निकल टर्म्स होती हैं जिनको आप समझ नहीं पाते। तो banking, finance, commerce, economics, accounting, business mathematics, statistic, computer science, तो ये जो वर्ड्स हैं इन वर्ड्स को अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें या इसको अगर थोड़ा अवेयरनेस है तो आपको पता चल रहा है कि आ, किस किस्म की स्टडी होती है। लेकिन आसान लफ्ज़ों में जो मुझे समझ में आती है कि बैठ के फ़ाइलों का काम और यानी हिसाब किताब ही करना होता है, मुझे मेन तो यही समझ में आता है। आगे अगर चलें तो what are the requirements of ICom in Pakistan, तो पाकिस्तान के अंदर ICOM करने के लिए रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं, तो सेवेंटी परसेंट मार्क्स ज़रूर चाहिए होते हैं गवर्नमेंट कॉलेजेस के अंदर एडमिशन लेने के लिए, बिकॉज़ आजकल आबादी बहुत ज़्यादा हो रही है और सीट्स हमारे कम हैं, आजकल बच्चों के नंबर भी बहुत ज़्यादा आते हैं। तो अगर लिमिटेड सीट होती हैं, कम सीटें होती हैं कॉलेजेस के अंदर, इसलिए आपको मार्क्स थोड़े ज़्यादा लेने पड़ते हैं। तो एटलीस्ट आज सेवेंटी परसेंट मार्क्स आपके होंगे तो आपको इंशाल्लाह एडमिशन जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। तो इसके साथ ही वीडियो ख़त्म होती है। ये कुछ लिंक्स हैं इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूट्यूब और फेसबुक के। तो अगर आपको मेरी वीडियोस से कनेक्ट रहना चाहते हैं या फिर मुझसे कनेक्ट रहना चाहते हैं तो इन लिंक्स के साथ जुड़ जाइए और इस तरह से मेरा कंटेंट आप लोगों के साथ जुड़ जाएगा, ठीक है। बाकी अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और एंड में बस यही कहना चाहूँगा, जैसे कि अभी बताया कि इन वीडियोस को बनाने के लिए हमने काफ़ी मेहनत की है और मकसद सिर्फ एक ही है ताकि कुछ अवेयरनेस क्रिएट की जाए स्टूडेंट्स के दरमियान में कि उनको एटलीस्ट ये पता हो कि इसके बाद ये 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 हो सकता है। बाकी जो भी डाउट है, जो भी चीज़ें हैं वो कुछ और वीडियोस देखिए या फिर मुख्तलिफ जगहों पे जाके सर्च करेंगे तो एक हमने आपको गाइडलाइन या बेस फाउंडेशन दे दी है जिसके ऊपर आप अपना काम कर सकते हो अगर आप ICOM कर, करने में इंटरेस्टेड हो, ठीक है। तो बाकी अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, हिम्मत मत हारिएगा। आप कुछ भी करो इस दुनिया में, अगर आप वाकई उस काम में माहिर हो तो आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।